जय श्री कृष्णा ब्यूटीफुल सोल्स, कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत ही अमेजिंग है, अपना ख्याल रख रहे हैं। दोस्तों, डीएम जब डिवाइन फेमिनिन को रिजेक्ट कर देता है, उसे अपनी लाइफ में नहीं आने देता है या उसे मैरिज नहीं करता है किसी भी रीजन से, तो एक्चुअली डीएफ को नंबर्स क्यों दिखने लगते हैं बहुत सारे? डीएफ की अवेकनिंग क्यों हो जाती है? डिवाइन फेमिनिन जागृत क्यों हो जाती है? उसके लाइफ में ऐसा क्यों हो जाता है? हमारी सोल फैमिली से एक क्वेश्चन आया है, बहुत ब्यूटीफुल सा है, आप लोग इस वॉइस को सुनिए इशिता जी की, और फिर अगर आपकी लाइफ में भी ऐसी कभी सिचुएशन आई है या ऐसे एक्सपीरियंस हुए हैं तो मुझे बताइएगा, और आज की वीडियो में इसका हम कंप्लीट आंसर जानने वाले हैं। चलिए सुनते हैं।
नमस्ते अंकित जी, होप आप ठीक हो। मैं इशिता बोल रही हूँ लंदन से। आपके वीडियोस Life Preparation के यूट्यूब के वीडियोस मैं रोज़ देखती हूँ। तो एक सजेशन था, अगर आप ऐसा वीडियो कभी बना सकते हो या पता नहीं आपने पिछले प्लेलिस्ट में मैंने देखा नहीं अगर बनाया हुआ है, कि ट्विन फ्लेम्स की जर्नी में डीएम और डीएफ कब कभी क्या दूस, एक दूसरे को छोड़ सकते हैं, मतलब कितना टाइम, जितने भी साल गुजर जाए, एक बार इस इस लाइफ में जब DM डीएफ मिल जाते हैं तो जितने भी मुश्किलें आ जाए या जितना भी बैड बिहेवियर हो या बिगड़ा हुआ डीएम हो या कुछ भी हो, um, कितने सालों तक हम मतलब वेट करते रहते हैं जब जैसे दोनों की अगर शादी नहीं हो, जैसे मेरे केस में अब दस साल हो गए, मैं दो तीन साल से आपके ये मेडिटेशन कर रही हूँ, शायद दो साल डेढ़ दो साल से, तो कितना सहना ठीक होगा और कब हम कब हमें दूर चले जाना चाहिए, जा सकते भी हैं या नहीं, क्योंकि ये जो कॉर्ड कनेक्शन है लगता है कि जाकर भी हम हमेशा वापस आ जाते हैं, जितना भी रोना हो, जितना भी प्रॉब्लम्स हो। तो ये बैलेंसिंग के स्टेज में हम कब आएंगे और अगर इस लाइफ टाइम में नहीं आएंगे तो इसे कैसे कैसे दूर रहना है। ऐसे अगर वीडियो कभी हो सके तो समझने में बहुत आ, आ, आसानी होगी। Thank you sir.
सो सो, दोस्तों, अभी आपने जो वॉइस सुनी उसमें बहुत क्लियरली एडवाइस मांगी गई है, और अगर आपकी भी ऐसी सिचुएशन है, ऑन ऑफ है और रियूनियन पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, तब उस समय क्या करना चाहिए, और फेमिनिन की अवेकनिंग हो जाती है, वो इनर वर्क कर रही है, आखिर कब तक करे, इस चीज़ का चलिए आंसर जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Life Preparation के इस न्यू एपिसोड में। मैं Ankit Astro. दोस्तों, सो आज के टॉपिक पे आ जाते हैं बैक कि feminine energy, divine feminine energy किस फॉर्म में आ जाती है, उसकी अवेकनिंग जब होती है, जब वो रिजेक्ट की दी जाती है, मैरिज नहीं होती है उसके पार्टनर, डिवाइन पार्टनर से, उसके ट्विन फ्लेम से, तो उसको different kind of numbers watch में दिख रहे हैं, अगल बगल दिख रहे हैं, टीवी में दिख रहे हैं, सब जगह क्यों दिख रहे हैं? बदलते हुए क्रम में दिख रहे हैं। वन दिख रहा है, सिक्सटी नाइन दिख रहा है, थ्री दिख रहा है, फाइव फाइव नाइन दिख रहा है, थ्री सिक्स नाइन दिख रहा है। इस तरह के बहुत सारे नंबर सिग्निसिटीज़ क्यों होने लगती हैं? रीज़न दोस्तों ये है कि पहले तो अगर आप इस पर्पस में, इस जर्नी में कंफ्यूज हो रहे हैं कि सामने वाला पार्टनर मुझे रिजेक्ट करके चला गया, वो कुछ नहीं कर रहा है, आप ही सारा काम कर रहे हैं, तो ये गलतफहमी है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी भी गलती होती है किसी बर्थ में। इस बर्थ में आपको वो कर्मा पे करना है। कर्मा हर किसी पर्सन को पे करना होता है, जो भी आपने क्रिएट किया है, चाहे फिजिकली क्रिएट किया हो, चाहे इमोशनली, चाहे मेंटली, किसी भी लेवल पे क्रिएट किया हो, वो कर्मा आपको पे करना है। फर्स्ट थिंग is that. दूसरी स्टेज है यूनिवर्स, आपके स्पिरिट गाइड, आपके एंजल्स, इस तरह के वीडियोस आपके सामने आते हैं, आपको गाइड करते हैं और आपको ये बताते हैं कि आप अपने ऊपर वर्क करें, इनर वर्क करें। और इस केस में आपको कभी भी पीछे नहीं हटना है, क्योंकि ये रिश्ता अविभाज्य है, अनब्रेकेबल है, आप दूर नहीं जा सकते अपने ट्विन फ्लेम से। तो मैक्सिमम अगर आप उस कनेक्शन में बहुत सारा समय गुजार सकते हैं, जैसे कि अभी एक क्वेश्चन था इशिता जी का, अगर टेन इयर्स हो गए तो बहुत लॉन्ग टाइम हो गया, आप आगे डिसीजन भी आपको लेना है, आप क्या करेंगी, आप एक ही जगह स्टक नहीं रह सकते हैं। तो डेफिनेटली आप उस रिलेशनशिप में स्पिरिचुअली गाइडेंस रखिए, स्पिरिचुअली एक दूसरे को गाइड करिए। This relationship not only based marriage. Twin flame का जो पर्पस है, मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूं, वो मैरिज नहीं है, कभी भी नहीं है। मैरिज अगर हो जाती है that is very good, लेकिन मैरिज नहीं, this is a spiritual connection. जैसे लॉ ऑफ स्पिरिट वर्ल्ड में उस बुक में क्लियरली कहा गया है, आत्माएं मस्कुलिन एंड फेमिनिन, नर नारी की आत्माएं एक दूसरे के साथ मिल के एक दूसरे को हील करती हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं, फिर नए डायमेंशन में, नए लोकों में जाती हैं, प्रवेश करती हैं, जिसके थ्रू वो आगे के डायमेंशनों में यात्राएं करती हैं। तो क्लियर है इसका मतलब कि जो स्पिरिट वर्ल्ड होता है, हमारा जो आत्माओं का जगत होता है, उसमें सोल जो एक दूसरे का सपोर्ट कर रही है, this is spiritual connection, alright. तो इस कनेक्शन में मैरिज एक माध्यम है, एक तरीका है जिसके थ्रू एक दूसरे को बहुत अच्छे से ये लोग गाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर बहुत सारा समय गुजर चुका है, डीएम आपका रिजेक्ट कर चुका है या आपसे मैरिज नहीं हुई है, एनी सिचुएशन, तो आप एक दूसरे को स्पिरिचुअली गाइड करिए, क्योंकि इसका पर्पस तो यही था। लेकिन आप अगर मैरिज हो जाती तो आप ज़्यादा हैप्पी रहते, खुश रहते, आपकी एनर्जी ज़्यादा मैच करती। ये अविभाज्य रिश्ता, ये टूट तो नहीं सकता। आपके भले अगर आप अलग अपनी लाइफ को एक्सपेंड करना चाहते हैं, आप खुश रहना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आप मैरिज कर सकते हैं, अपने सोलमेट से मैरिज कर सकते हैं, जहाँ पे कंपैटिबिलिटी अच्छी हो, जहाँ पे बैलेंस अच्छा हो। और साथ ही आप अपने ट्विन पार्टनर को थोड़ा बहुत स्पिरिचुअली गाइड करते रहिए, उनको अगर ज़रूरत हो तो उनको अगर कभी भी रियलाइजेशन उनको बताते रहिए। बस ये आप कर सकते हैं, लेकिन इससे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आपको अपने कर्मा वैसे भी पे करने हैं, जैसे इशिता जी करीब दो साल हो गए यहाँ से कनेक्टेड है। पहले स्टार्टिंग में जब मेरे पास ये आई थी सेशन के दौरान काफ़ी सारी प्रॉब्लम थी, लेकिन अभी काफ़ी अच्छे स्टेटस पे आ गई, हील हो गई हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। अगर आपकी भी ऐसी सिचुएशन है तो आपके लिए भी मोटिवेशन है कि ये एक दो दिन का मेडिटेशन नहीं होता है, आपको एफर्ट कॉन्टीन्यूस करना होगा, तभी आप हील्ड हो पाएंगे। और अभी अच्छे स्टेटस में है, काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, लेकिन अगर कर्मा बहुत ज़्यादा है तो आपको समय भी बहुत लगेगा। कुछ लोगों का मेडिटेशन करने के बाद रियूनियन हो जाता है, क्योंकि इतने ज़्यादा हार्ड कर्मा नहीं होते हैं, प्रॉब्लम नहीं होती है, उनका डीएम भी थोड़ा समझदार होता है, उसके भी कर्मा नहीं होते, लेकिन उसको अपने कर्मा रो धो के ही पे करने हैं, सफरिंग के फॉर्म में पे करने, वो अपने कर्मा को पे करेगा ही करेगा। आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, आप मैक्सिमम ये कर सकते हैं, अपना कर्मा आप पे कर दीजिए, फिर उसको गाइड करिए, हील करिए, उसको आप अपने अच्छे स्टेटस पर ला सकते हैं। अगर उसमें चेंजेस आए तो डेफिनेटली आप मैरिज के फॉर्म में रियूनाइट हो सकते हैं, नो डाउट हो सकते हैं। अगर आपको फिर भी लग रहा है कि वो आपकी बात नहीं सुन रहा हो, समय बहुत गुजर चुका है, आप आगे हैप्पी मैरिज लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं, इधर आप ध्यान देना चाहते हो, तो डेफिनेटली मैरिज कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं, उससे आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी पे कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। आ, उससे आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी में कोई भी सेपरेशन नहीं आएगा। अगर फिजिकली हम किसी से इन्वॉल्व हो जाए, हमारी ट्विन फ्लेम जर्नी नहीं अलग हो सकती, because this is a connection of soul, this is not a connection of body. तो सोल कनेक्शन होता है, बॉडी पे बेस्ड नहीं होता है। बॉडी आप किसी से मैरिज कर लेते हो तो ये कनेक्शन नहीं टूटने वाला है, ये अविभाज्य रिश्ता है, अनब्रेकेबल है। तो इस कनेक्शन को आप कॉर्ड कनेक्शन के थ्रू एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, एक दूसरे से एनर्जी ट्रांसफ़र करते रहते हैं, एक दूसरे को हील करते रहते हैं। सम टाइम ऑन ऑफ अगर आपके साथ भी घटित हो रहा है इसी तरह का क्वेश्चन है, तो आप फ्री विल से डिसीजन लीजिए। अगर वो रिलेशनशिप नहीं ठीक हो रहा है, अगर अगर कोई भी गुंजाइश है तो इस रिलेशनशिप से पीछे नहीं हटना है, चाहे जितना समय लगे। आपको हील्ड होना है और सामने वाले को भी हील्ड करना है। इसमें वक्त लगेगा लेकिन आप खुश रहेंगे। कम से कम आप इस बर्थ में उन सारे में कार्मिक बैगेजेस को रिलीज़ कर देंगे। एक आप ऐसे स्टेज पे आ जाएंगे, भले रियूनियन होना हो लेकिन आप अपनी सोल को हायर हायर डायमेंशंस में ले जाने में एबल हो जाएंगे। आप अपनी सोल को फ्री कर पाएंगे इन कार्मिक बैगेजेस से। आप अपने उन दोषों को, उन कार्मिक अकाउंट्स को, उन कुंडली में जो भी दोष बन रहे हैं उसको रिलीज़ कर पाएंगे। एक बेहतर स्टेज में आ जाएंगे, सेल्फ लव पे आ जाएंगे, आपकी वाइब्रेशन हाई होगी, आपका करियर बहुत अच्छे से चलेगा, आपका रिलेशनशिप दूसरों के साथ बहुत अच्छे से चलेगा, आप एक हीलर के रूप में उभरेंगे। ये सारी टेंडेंसी आप में आ जाएगी अगर मैरिज होती भी नहीं है। बाई चांस अगर वो उनमें चेंजेस कुछ आ रहा है तो डेफिनेटली थोड़ा थोड़ा ही सही आ रहा है तो इस रिलेशनशिप से पीछे मत होइए, लगे रहिए, अपना काम करते रहिए और सामने वाले को हील कर लेंगे। जब अगर मैरिज नहीं हुई है तो डेफिनेटली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर किसी भी वजह से सोशल प्रेशर या कोई भी प्रेशर के कारण अगर आपको मैरिज करनी पड़ रही है और ट्विन फ्लेम नहीं मान रहा है, बहुत समय गुजर चुका है, तो डेफिनेटली आप मैरिज कर सकते हैं। इस बीच में आप उन्हें हील करते रहिए, गाइडेंस करते रहिए, बताते रहिए, जैसे मैं आपको गाइडेंस दे रहा हूँ, इस तरह की वीडियोज़ आपके सामने आ रहे हैं, डेफिनेटली यूनिवर्स आपको इस तरह की चीज़ें कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है। और एक लेडी थी, कह रही थी सर मैंने कई बार इन चीज़ों को हटाया, फिर भी मेरे पास इस तरह की वीडियोज़ आई, उसके थ्रू मैंने वर्क किया तो बहुत सपोर्ट मुझे मिला। ऐसे बहुत सारे लोग हैं कि इस तरह की वीडियोज़ जब आती हैं, जब वीडियो देखती हैं तो डेफिनेटली अपने आप को इम्प्रूव करते हुए एक अच्छे स्टेटस पे आते हैं। तो कल के मेडिटेशन में आप सभी इनवाइटेड हैं, आ जाइएगा। और अगर नोटिफिकेशन आप पे नहीं आ रहे मेडिटेशन के तो बेल आइकन सब्सक्राइब के साथ ज़रूर दबा लीजिए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं जानते हैं, तो रेड कलर का नीचे बटन है उसको दबा लीजिए, साथ में बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिए, जिसमें लेटेस्ट अपडेट हमारे पहुँच सके आप तक। और टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, जिससे आप लाइव कर सकते हैं। लाइव का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। आज सुबह 400 के अराउंड लोग थे, अभी तक 700 लोग कर चुके हैं। तो वीडियो इम्पैक्टफुल है, इसी वजह से लोग कर रहे हैं। आप भी इस अपॉर्चुनिटी का ज़रूर फ़ायदा उठाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमेशा मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए।